कॉंग्रेस आने वाले दिनों में आत्म चिंतन और मन्थन कर खुद को मजबूत बनाकर विधान सभा चुनाव में जीत दर्च करेगी देश में कॉंग्रेस के वोट में 39 प्रतीशत से अधिक अज़ाफ हुआ है जबकि हर्याना में 4.5 प्रतीशत वोट बढ़ा है ये बाते कॉंग्रेस के प्रदेश अधिक डॉक्टर अशोक तवर ने कही है में करनाल की जट धर्मशाला में कॉंग्रेस के प्रदेश सरीय बैठक को संबोधित कर रहे थे तो हम लोगोंने हमेशा समान किया है लोगतंतर की जड़ों को मजबूत किया है लेकिन कुछ सवाल ये भी है कि 134 साल पुरानी पार्टी मैं समझता हूं कि काम तो हमने बहुत किया चाहिए अरियाना को अलग बनाने का मामला हो और अरियाने को इसको आगे बढ़ाने का मामला हो हम लोगों के जंता के बीच में जाएंगे और कोशिश करेंगे पता करने की क्या कारने से रहे जिसकी वज़े से दस की दस सीटे कॉंग्रेस उस बार आ रही है और आगे उम्मीद हमें है क्योंकि अभी करनाटक और तमाम दूसरे उश्जाd चुनावी हुए है कई बार जब दोनों चुनाव एक साथ होते हैं अथीत में हमने देखा है दोनों के परिणाम अलग होते हैं तो जब एक साथ एक दिन वोट देने में प्रिणाम अलग आ सकते हैं तो तीन-चार महीने बहुत हैं और उसका हम सदुभियोग करेंगे अपने संग्धन को और मजबूत करेंगे अजयतन दपने रिखिये झे अजयतने में आज और यहांगे नियुक्त धा केमारी निवांग आया दया यह डी कमन्युद करेंगे देखिए जो चीजे यहने तो सबको इनपॉन मंहारे ऑफिस की तरफ से किया हैं किस किस को किया किसको नहीं किया ये कोई ऐसा वो नहीं है कि देखिए मैं समझता हूं कि वो तो बहुत सी चीजे हैं जो सारजिने की तोर पर आपको भी पता है